डिमांड रहेगी कल 6 अक्टूबर है, टिकैत साहब का जन्मदिन भी है, तो उनके उससे गन्ने का बड़ा इशू है, जंगली जो जानवर हैं उसका बड़ा इशू है, छुट्टा पशु का इशू रहेगा, बिजली जो स्मार्ट मीटर या दूसरे मीटर लग रहे वो एक इशू रहेगा, गन्ना भुगतान का है, तो ये बहुत से मामले हैं। तो इसमें कल जो फसलें नष्ट हुई उसके बारे में अधिकारी से भी बातचीत करेंगे और जो मीटिंग है वो हम इको गार्डन में अपनी मीटिंग वहाँ पर कर रहे हैं। यहाँ पर उस तरह के व्यवस्था नहीं है, ना शौचालयों की व्यवस्था है, ना पानी की व्यवस्था रहेगी, तो वहाँ पे ही कल मीटिंग रखेंगे। यहाँ पे जिस तरह का देखा कि क्राउड है, यहाँ पे भीड़ भाड़ रहेगी।
सर, हरियाणा में आठवीं फेज का चुनाव हो रहा है, किसान आंदोलन में एक एपिसेंटर के तौर पे देखा जा रहा था हरियाणा को, कितना वो मुद्दा रहेगा क्योंकि उसके बाद
और निमट गया वहाँ तो क्या सरकार है, अब नई सरकार आ जाएगी आठ तारीख में, नई सरकार आ जाएगी, नौ दस ग्यारह तारीख में गठन हो जाएगा। मौजूदा सरकार तो नहीं आ रही।
तो क्या आपको लगता है कि किसान आंदोलन एक बड़ा असर डालेगा हरियाणा के चुनाव पर?
बिल्कुल डाल लगा, क्योंकि सबसे ज़्यादा संघर्ष हरियाणा की धरती पे ही हुए हैं, वो चाहे पंजाब से लोग आ रहे हो या दूसरी जगह से लोग आए हो, और शहीद भी सबसे ज़्यादा लोग हरियाणा और पंजाब के हुए उस आंदोलन में, और कील कांटे भी हरियाणा की ज़मीन पे ही ज़्यादा गाड़े गए।
सर, cm yogi Adityanath की तरफ से एक ट्वीट आया है और जानकारी दी गई है कि जो राष्ट्रीय कृषि विकास योजना है उसमें कृषि उन्नति योजना को मंजूरी प्रदान की गई है, इससे कितना किसानों को लाभ मिलेगा?
अब पता नहीं कागजों पर दी होगी, गन्ने का भुगतान तो है ना, जो फसल के रेट तो ठीक मिल नहीं रहे। भाई मुख्यमंत्री जी घोषणा करते हैं कि बिजली फ्री देंगे, इलेक्शन से पहले सरकार घोषणा करती है कि हमारी सरकार आएगी तो पाँच साल बिजली फ्री रहेगी। मीटर में को फ्री बिजली कैसे आएगी, वह टेक्नोलॉजी हमको तो मिली नहीं। देखो किसान को मिलेगा भाव, अब गन्ने का भुगतान नहीं हुआ पिछले साल का, और लखनऊ के कागजों में योजना स्मार्ट योजनाएं बन रही है, तो ये लखनऊ के कागजों में बन रही भाई, धरातल पर तो नहीं जा रही।
पीएम राष्ट्रीय कृषि विकास योजना एवं कृषि उन्नति योजना को जो मंजूरी मिली है उससे कितना लाभ होगा?
अरे मंजूरी क्या मिली, कागजों में उन्नति कृषि किसान उन्नति लिखने से उन्नति हो जाएगी, उसका होगा फसलों के दाम मिलने से, दाम मिल नहीं रहे। और प्रधानमंत्री उन्नति योजना उन्नत लिखने से काम नहीं चलेगा, उन्नति करने से काम मिलेगा।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।